बस्ते मैं हूँ लक्ष्मी एलेंस किचन में आप सभी का स्वागत है बेसन की बर्फी के लिए एक पैन गैस पर रखेंगे इसमें डालेंगे चार चम मजगी 200 ग्राम बेसन डालेंगे मिला देंगे इसे अच्छे से गैस का फ्रेम लो ही रखना है इसे बनाने में इसे हमें भूरा होने तक भूनना है मैं ये बर्फी चिकने बेसन से बना रही हूँ आप फलका दरदरा वाला बेसन से भी बना सकते हैं और चिकने बेसन से भी बहुत ही अच्छी बर्फी बनती है ऐसे गुठलियों को चम्मज से दबाते हुए मिक्स करते रहेंगे लगातार चम्मज चलाते रहना है और ध्यान रखे की आथ धीमी ही रखनी है तेज आज पर बेशन जल जाएगा अगर घी कम हो जाए तो बेशन भूनते समय भी घी डाल सकते है मैं एक चम्मज गी और डाल रही हूँ टोटल पांच चम्मज गी हमने इसमें डाला है इसे अच्छे से मिलाते रहेंगे करीब 15 मिनाट बार देखे बेशन अच्छे से भून गया है अब गैस बंद कर देंगे और इसमें एक बड़ी चमज हल्दी डालेंगे हल्दी का अलग से ऐसा टेस्ट नहीं आता है चिंता ना करें इसे अच्छे से मिला लेंगे और गैस फिर से चालू करके लो फ्लेम पर कर लेंगे हल्दी डालते वक्त गैस इसले बंद किया ताकि हल्दी ना जले हल्दी सेहत के लिए बहुत ही अच्छी है और बारिस के मौसम और कोरोना में तो इसे जरूर ले इस बर्फी में हेल्थ और टेस्ट दोनों ही है हल्दी डालने के बाद लो फ्लेम पर इसे दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे दो से तीन मिनट बाद इसमें डालेंगे एक सो पचास ग्राम गुड गुड को मैंने घिस लिया था इसे अच्छे से मिला लेंगे इसमें थोड़ा सा पानी चिड़क देना है जिससे बेशन दानेदार होगा और गुड इसमें अच्छे से मेल्ट होकर मिक्स हो जाएगा लगातार चम मत चलाते रहेंगे थोड़ा सा इलाची पावडर इसमें डाल देंगे अच्छे से मिला देंगे गुड़ भी इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है देखिए तो अब गैस बंद करतेंगे अब किसी भी बरतन में थोड़ा घी ग्रीस करके या बटर पेपर लगा कर मिक्सर डाल देंगे अब चम्मस से ऐसे इसे बराबर करेंगे ताकि सेठ होने पर अच्छे से सेप में काट सके अब इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे बर्फी ठंडा होकर सेठ हो गया है अब इसके उपर थोड़ा काजू बादाम करके गार्निस कर देंगे और इसे चाकू से अपने पसंद से किसी भी सेप में काट लेंगे ये देखे बहुती अच्छी बेसन हल्दी गुड की बर्फी बनी है एकदम पर्फेक्ट और बहुती टेस्टी तो इस हल्दी और टेस्टी रेसिपी को जरूर बनाएं रेसिपी पसंद आये तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें मिलते हैं नेक्ट वीडियो पर